हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे जो कि मैंने आपको CDP में जो दो पोर्शन आते हैं, साइकोलॉजी और पेडागोजी। सीटेट में, यूपी टेट में तो आपको केवल साइकोलॉजी देखने को मिलती है, लेकिन अब आपको पेडागोजी भी देखने को मिलेगी। ओके, तो वही मैं आपको पोर्शन करवा रहा था जिसमें मैंने आपको पूरा सिलेबस बता दिया था और इंपॉर्टेंट 3 चैप्टर भी करवा दिए थे। अगर आपने वीडियो देखी होंगी तो आपको पता होगा, अगर नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में आपको पहला कमेंट उस वीडियो के लिंक देखने को मिल जाएंगे, वहां से जाकर आप उन वीडियोस को देख सकते हो। ओके, तो उसी पेडागोजी को हम आगे बढ़ाते हुए, शिक्षा शास्त्र को आगे बढ़ाते हुए, जो कि आपके सीटेट में 75 मार्क्स के, डीएसएसबी में 75 मार्क्स के, केवीएस में आपके कम से कम नहीं तो 20 से 25 मार्क्स के, या फिर अदर एग्जाम में भी आपको देखने को यहाँ से मिलते हैं। तो उसी पेडागोजी का, शिक्षा शास्त्र का हम नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं आज, फोर्थ, प्रथम पीढ़ी के शिक्षार्थी, और साथ ही साथ में हम थोड़ा सा एक छोटा चैप्टर है सामाजिकरण, सोशलाइजेशन, उसके बारे में भी पढ़ेंगे। ओके, और वीडियो के एंड में मैंने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी दे रखे हैं, उनको भी लगा के देखिएगा कि अब तक आपको कितना समझ में आया है। तो इस वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हो DK Gupta online videos for government exam. चलिए शुरू करते हैं। तो आज का अपना टॉपिक आप लिख लीजिए, क्या है हमारा टॉपिक, प्रथम पीढ़ी के शिक्षार्थी यानी कि फर्स्ट जनरेशन स्टूडेंट। इनको अलग अलग नाम से जाना जाता है, जैसे कि प्रथम पीढ़ी के शिक्षार्थी आपको तो पता चल ही गया, दूसरा है आपका वंचित वर्ग के शिक्षार्थी, तीसरा है असंगठित घर से आने वाले विद्यार्थी, या फिर चौथा है रहस्य पढ़े, ध्यान रखिएगा रहस्य पढ़े शिक्षार्थी। ओके, तो ये कुछ नाम है इनके, हिंदी में अलग अलग नामों से जाना जाता है और इंग्लिश में इसको फर्स्ट जनरेशन स्टूडेंट ही कहा जाता है। कुछ भी ध्यान रख सकते हो आप, जैसे आपकी सुविधा हो। ओके, अब ये प्रथम पीढ़ी शिक्षार्थी का मतलब क्या है, तो देखो इसका मतलब ये है कि ये वे बच्चे होते हैं जो अपने परिवार में से पहली बार स्कूल पढ़ने आए हैं। ओके, तो आपके परिवार में या जोन से परिवार में, जैसे कि आपने देखा होगा कि जो कि आर्थिक रूप से काफी बोल सकते हो पिछड़े होते हैं, वो जो बच्चे होते हैं वो स्कूल में पहली बार आते हैं। तो वो बच्चे जो अपने परिवार के पहली बार रूप से स्कूल में पढ़ने के लिए आते हैं उनको प्रथम पीढ़ी के शिक्षार्थी कहा जाता है। और वो भी ध्यान रखिएगा, ये वो बच्चे होते हैं जिनके माता पिता ने कम से कम प्रारंभिक शिक्षा, ध्यान रखिएगा कम से कम प्रारंभिक शिक्षा की शिक्षा प्रदान नहीं की हो। मतलब प्रारंभिक शिक्षा किसको कहा जाता है, तो 1 से लेकर 8वीं क्लास की को क्या कहा जाता है, प्रारंभिक शिक्षा, एलिमेंट्री एजुकेशन। और आपकी इससे छोटी जो कि प्राइमरी होती है उसको 1 से 5वीं कही जाती है। ओके, तो इनके परिवार में से ना ही माता ने और ना ही पिता ने प्रारंभिक शिक्षा, एलिमेंट्री शिक्षा, एजुकेशन नहीं ली है 1 से 8वीं तक। इनके परिवार में ये बच्चा जो आता है पहली बार पढ़ने, उसको ही प्रारंभिक या फिर उसी को ही प्राथमिक पीढ़ी के शिक्षार्थी कहा जाता है। ओके, ये तो हो गया, आपको पता चल गया कि प्राथमिक शिक्षार्थी किसको कहा जाता है। अब इनके कुछ नुकसान, मतलब इनकी कुछ समस्याएं भी हैं, इनको कुछ कठिनाइयां भी आती हैं, वो कौन कौन सी होती है और क्वेश्चन आपके वहीं से ही पूछे जाते हैं, उनको देख लेते हैं एक बार। प्राथमिक पीढ़ी के बच्चों की समस्याएं, तो देखो मेन समस्याएं आपकी मैंने लिख रखी है जहां से क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं। जैसे कि पहला, इनकी सामाजिक व आर्थिक स्थिति जो होती है वो अत्यंत खराब होती है। देखो सामाजिक यानी कि इकोनॉमिकल रूप से और फाइनेंशियल रूप से किसी की आपकी हालत जो होगी वो खराब होगी, मतलब रोटी खाने के भी वांदे होंगे, वो शिक्षा कैसे ग्रहण कर सकता है। तो ये जो वर्ग के बच्चे होते हैं इनका यही होता है कि इनका सामाजिक व आर्थिक स्थिति इतनी खराब होती है कि शिक्षा के बारे में सोच ही नहीं पाते। ये केवल दिन में 3 टाइम का खाना, 2 टाइम का खाना मिल जाए उसी के बारे में सोचते हैं, जिसके लिए इनके माता पिता जो होते हैं ये अपने बच्चों को मजदूरी पे लगा देते हैं। ओके, और ये जो आपकी सामाजिक और आर्थिक स्थिति खराब होती है, इसलिए जो इनकी लड़कियां होती है ना, इनके लड़कों से ज्यादा बुरी हालत में होती है। क्या कहा मैंने आपका कि इनकी लड़कियां जो होती हैं वो इनके लड़कों से ज्यादा बुरी हालत में होती है। क्यों? क्योंकि ये परिवार वाले सोचते हैं कि जो लड़का है वो कमाने के लिए जाएगा और लड़कियां जो होंगी वो घर पर रहकर घर का काम करेंगी या छोटे बच्चे होंगे तो उनको संभालेंगी। इसलिए जो होती हैं इनकी लड़कियां जो होती हैं वो लड़कों से ज्यादा बुरी हालत में होती है, सामाजिक और आर्थिक स्थिति अत्यंत खराब होने के कारण। नेक्स्ट है अध्यापक का इनके प्रति नकारात्मक दृष्टिकोण। ध्यान रखिएगा, जो ऐसे बच्चे होते हैं उनके प्रति अध्यापक का भी नकारात्मक दृष्टिकोण हो जाता है कि ये बच्चे जो होते हैं वो जल्दी से सीख किसी चीज को समझ नहीं पाते, तो किसी चीज को ये पूछते हैं तो टीचर भी जो होता है वो हड़का देता है कि चुप, तेरे बस की नहीं है, बैठ जा आराम से, तेरे को बार बार पूछता रहता है, समझ में कुछ आता नहीं है, ऐसा करके हड़का दिया जाता है। तो ऐसा हमें इन बच्चों के साथ नहीं करना चाहिए। इनके साथ हमें प्यार से, सहानुभूति से बार बार इनको समझाना चाहिए, इनको अत्यधिक टाइम देना चाहिए पढ़ने पढ़ाने का। ओके, नेक्स्ट है कक्षा के सहपाठियों का नकारात्मक दृष्टिकोण। जैसे कि आप सभी को पता है टीचर भी नकारात्मक दृष्टिकोण के हो जाते हैं और इनके जो कक्षा के बाकी ग्रुप मेंबर होते हैं, जो बाकी क्लास मेंबर्स होते हैं, वो भी इनका नकारात्मक दृष्टिकोण होता है कि ये पहली बार अपने स्कूल, अपने पूरे परिवार में पढ़ने आया है, ये हमारे साथ बैठने लायक नहीं है, इसके कुछ समझ में नहीं आता। इस प्रकार का नकारात्मक दृष्टिकोण जो होता है बाकी बच्चों का भी हो जाता है। नेक्स्ट है स्वतंत्र अध्ययन में इनको परेशानी होती है। अब स्वतंत्र अध्ययन मतलब जो इनको होमवर्क दिया जाता है ना, वो होमवर्क ये पूर्ण रूप से कर नहीं पाते। क्यों? क्योंकि देखो इनके माता पिता भी पढ़े लिखे नहीं होते, ये ट्यूशन लगाने जा भी नहीं सकते ट्यूशन लगाने के लिए, और जो अध्यापक पढ़ाता है वो इनके लिए पूर्ण नहीं हो पाता है। इसलिए जो इनको अध्ययन दिया जाता है करने के लिए, स्वतंत्र अध्ययन में इनको सबसे ज्यादा परेशानी होती है करने में। ओके, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा चुका है कि प्रथम पीढ़ी के बच्चों को किस प्रकार की समस्या सबसे ज्यादा देखने को मिलती है, तो स्वतंत्र अध्ययन में सबसे ज्यादा परेशानी देखने को मिलती है।
नेक्स्ट है, बाहरी दुनिया से इनको कोई अनुभव नहीं होता। जैसे कि जिनका इंफ्रास्ट्रक्चर जो कि आसपास का रहन सहन जो होता है वो अच्छा होता है तो आसपास के माहौल से भी कुछ सीखने को मिलता है। लेकिन इन बच्चों का आसपास का माहौल वैसा ही होता है कि जो बच्चे होते हैं उनको दिन की दो रोटी कमाने के लिए मजदूरी में लगा देना, तो इनका इंफ्रास्ट्रक्चर भी इतना अच्छा नहीं होता, जिसके कारण इनको बाहरी दुनिया से कोई भी अनुभव नहीं मिल पाता है। और साथ ही साथ में क्या होते हैं, हीन भावना से ग्रस्त होते हैं। दुनिया के जो लोग होते हैं इनको धुतकार देते हैं, टीचर नकारात्मक दृष्टिकोण रखते हैं, स्टूडेंट नकारात्मक दृष्टिकोण रखते हैं, जो इसके कारण जो होता है इनका अपने ऊपर ही जो होता है वो विश्वास कम होने लगता है। यानी कि इन बच्चों का जो आत्मविश्वास होता है, जो सेल्फ कॉन्फिडेंस होता है, वो बहुत कम देखने को मिलता है कि हम इस चीज को सीख पाएंगे भी या नहीं पाएंगे। ओके, और साथ ही साथ में माता पिता से इनको कभी भी किसी भी प्रकार की कोई सहायता नहीं मिलती, खासकर एजुकेशन रूप में। क्यों? क्योंकि इनके माता पिता दिन भर रोटी कमाने में ही जुटे रहते हैं, तो उनको पढ़ने का भी टाइम नहीं था, जिसके कारण उनका भी एजुकेशन नहीं हुआ और वो अपने बच्चे की भी हेल्प नहीं कर पाते हैं। ओके, तो ये मेन प्रोबेबली आपकी समस्याएं थी जो कि बच्चे को देखने को मिलती है। अब समस्या आ गई तो इसको हल करने का भी कुछ सुविधान है, तो ध्यान रखिएगा। दो मुख्य आपको ध्यान रखने हैं। पहला कि कक्षा में कभी भी बच्चों को या आपके जो टीचर्स होते हैं उनको कभी भी इनके प्रति नकारात्मक दृष्टिकोण नहीं रखना चाहिए। इन बच्चों को कुछ अधिक समय देना चाहिए स्कूल के बाद भी, ताकि हम इनको पढ़ाने योग्य या पढ़ने योग्य बना सकें। ओके, और साथ ही साथ में कि इनको एज ए प्यार से, सहानुभूति से कुछ एक्स्ट्रा टाइम देकर हमें पढ़ाना चाहिए। ओके, तो ये दो मेन प्रोबेबली बात है ध्यान रखने की। बाकी जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो आपकी समस्या से पूछे जाते हैं। ओके, तो ये था हमारा आज का पहला टॉपिक, फर्स्ट जनरेशन स्टूडेंट यानी कि प्रथम पीढ़ी के शिक्षार्थी। चलिए नेक्स्ट टॉपिक देख लेते हैं। नेक्स्ट टॉपिक था आपका सामाजिकरण या सामाजिक विकास, जिसे आप इंग्लिश में सोशलाइजेशन भी कहते हो। छोटा सा टॉपिक है इसलिए मैंने आपको इन दोनों को एक में कवर कर लिया। जैसे कि जॉन डूवी, जो आपको पता है साइकोलॉजिस्ट, काफी बड़ा नाम है। जॉन डूवी एक प्रयोजनवाद, ध्यान रखिएगा कैसे थे वो, आपके एक प्रोजेक्टिव साइकोलॉजिस्ट थे, तो प्रयोजनवाद शिक्षा शास्त्री थे। उनके अनुसार शिक्षा के द्वारा बालकों का सामाजिकरण करना है, मतलब सोशलाइजेशन करना है। अब ये सामाजिकरण क्या होता है, तो सामाजिकरण का अर्थ होता है कि समाज के साथ तालमेल बिठा लेना या फिर समाज के साथ समायोजित हो जाने को ही क्या कहा जाता है, आपका सामाजिकरण कहा जाता है, सोशलाइजेशन कहा जाता है। जो कि शाब्दिक रूप में बात करी जाए तो अपने परियोजना का उद्देश्यों की प्राप्ति करते हुए समाज की परियोजना और उद्देश्य की प्राप्ति कर लेना भी सामाजिकरण है। मतलब आप किसी काम को, किसी चीज को, किसी उद्देश्य को प्राप्त करना चाहते हो और अपने उद्देश्य को प्राप्त करने के साथ साथ आप समाज के उद्देश्यों को भी साथ साथ में प्राप्त कर रहे हो। फॉर एग्जाम्पल कि हमें किसी भी मुकाम तक, किसी भी स्तर तक पहुंचने के लिए हमें पूरा का पूरा जो हमारा समाज है उसका पूरा का पूरा हमें दहन नहीं करना चाहिए। जैसे कि आप सभी को पता है, चोरी चकारी करनी गलत बात है, किसी को मारना गलत बात है। तो इन चीज़ों का ध्यान में रखते हुए अपने उद्देश्य की पूर्ति करने के लिए हम दूसरे का नुकसान ना करें। तो जब अपने आप परियोजना को, आप अपने उद्देश्य को प्राप्ति कर लेते हो तो उसके साथ साथ में आप समाज का भी ख्याल रखते हो कि समाज के हमें अलग, यानी कि हमें समाज से हटकर नहीं जाना, उसको साथ में लेकर चलना है। तो जब आप समाज के साथ तालमेल बिठा लेते हो उसी को क्या कहा जाता है, सामाजिकरण कहा जाता है। और जॉन डेवी ने यही कहा था कि शिक्षा के द्वारा ही बच्चों का क्या करना है, हमें सामाजिकरण बना करना है, बच्चों को समाज के साथ तालमेल बिठाकर कार्य करने के लिए उनको समझाना है, उन्हें बताना है, उनको इस योग्य बनाना है। तो अब बात आ जाती है सामाजिकरण की संस्थाएं कितनी हैं। तो मेन प्रोबेबली आपकी दो हैं, जो कि पहला है आपका अनौपचारिक यानी कि निष्क्रिय साधन। अब यहाँ पर देखो मिसप्रिंट हो गया, साधारण लिख दिया, यहाँ पर साधन लिखना चाहिए था। ओके, तो पहला है आपका अनौपचारिक निष्क्रिय साधन, जो कि अनौपचारिक कहने का तात्पर्य यहाँ पर यह है जो कि आपको अपने आप सारी की सारी शिक्षा आपको प्रदान हो जाती है, आपको कोई विशेष किसी प्रकार का कोई व्यक्ति शिक्षा ना दे। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि परिवार, खेल समूह, मंदिर, मस्जिद, सार्वजनिक पुस्तकालय, ये सारी की सारी चीज़ें एक वैसी चीज़ें हैं जहां पर आप धीरे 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 कुछ ना कुछ दिन प्रतिदिन सीखते रहते हो, जो कि बिना किसी आप मेहनत के, बिना किसी ध्यान लगाए कुछ ना कुछ किसी ना किसी तरीके की चीज़ें आप सीखते रहते हो, ग्रैब करते रहते हो। तो आपके जिस प्रकार के बिना किसी मेहनत के, बिना किसी फोर्स के, बिना किसी आपके टाइम के आप कभी भी कहीं पर भी सीख सकते हो किसी ना किसी तरीके से। तो वो कौन सी आ जाती है आपकी औपचारिक यानी कि निष्क्रिय साधन के अंदर आ जाती है। ओके, और दूसरा आपका औपचारिक, ध्यान रखिएगा अनौपचारिक और औपचारिक ये दो प्रकार के साधन होते हैं। अब औपचारिक साधन में आपके वो साधन आते हैं जहां पर आपको कोई विशेष किसी प्रकार का कोई व्यक्ति, कोई समुदाय, कोई आपका संस्था आपको किसी प्रकार का शिक्षा प्रदान करे, जो कि मोस्ट प्रोबेबली आ जाता है यहाँ पर आपका स्कूल। और स्कूल से एक बात ध्यान रखिएगा, स्कूल ना केवल सामाजिकरण का साधन है बल्कि जो हमारी संस्कृति है उसको संरक्षण भी देता है, मतलब संभाल के भी रखता है, जो कि आने वाले जो स्टूडेंट्स होते हैं, जो पीढ़ी होते हैं, दिन पर दिन उनके अंदर वो ट्रांसलेट या ट्रांसफर उनके अंदर करता रहता है। इसलिए स्कूल को हमारा क्या कहा जाता है, संस्कृति का संरक्षक भी कहा जाता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा सामाजिकरण की संस्थाएं आपकी दो हैं। डायरेक्टली आपको पूछ लिया जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सा औपचारिक साधन का उदाहरण है, तो वहां पर आपको 3-4 ऑप्शन दे दिए जाएंगे, जिसमें से आपको एक दे दिया जाएगा परिवार, दूसरा खेल समूह, तीसरा मंदिर और चौथा स्कूल। और आपसे पूछ लिया जाएगा कि इनमें से कौन सा औपचारिक या फिर अनौपचारिक संसाधन का उदाहरण नहीं है, तो स्कूल पर टिक कर दीजिएगा। स्कूल क्या है आपका औपचारिक साधन है। ओके, तो ये था आपका एक छोटा सा चैप्टर आपका सामाजिकरण। दोनों टॉपिक मैंने आपको अच्छे से क्लियर करे हैं, प्रथम पीढ़ी के शिक्षार्थी और सोशलाइजेशन यानी कि सामाजिकरण। अब यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किस प्रकार के पूछे जाते हैं, चलिए उनको लगाकर देखते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन कि वंचित शिक्षार्थियों के साथ व्यवहार करने के संदर्भ में अध्यापक अध्यापिका को तो आज का पहला क्वेश्चन कि वंचित शिक्षार्थियों के साथ व्यवहार करने के संदर्भ में अध्यापक अध्यापिका को निम्नलिखित मूल्यों में से किस में विश्वास व्यक्त करना चाहिए? तो किस में व्यक्त करना चाहिए? पहला, विद्यार्थियों के किसी भी प्रकार की मांग ना हो। दूसरा, विद्यार्थियों द्वारा स्वीकृत हेतु अध्ययनकर्ता व क्रोध का प्रयोग करना। तीसरा, छात्रों की सफलता हेतु व्यक्तिगत उत्तरदायित्व। या चौथा, समुचित व्यवहार की उच्च अपेक्षा। तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर होगा, क्योंकि वंचित वर्ग यानी कि जो आपके प्रथम पीढ़ी के शिक्षार्थी होते हैं वो ऐसे बच्चे होते हैं जिनको हमें कुछ एक्स्ट्रा टाइम देना चाहिए। तो छात्रों की सफलता के लिए व्यक्तिगत उत्तरदायित्व मतलब उन पर इंडिविजुअल ध्यान देना, समय ज्यादा उनको लगे तो उस प्रकार का हमें उनको समय भी प्रदान करना। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथक पृथक समाजीय समूह के व्यक्तियों के प्रति बच्चों की अभिवृत्ति साधारणतः आधारित होती है। तो किस पर आधारित होती है आपकी भिन्न भिन्न प्रकार के बच्चों के सामाजिक समूह के? पहला, उनके अभिभावकों के चित्रवृत्ति पर, उनके समकक्षीय के अभिवृत्ति पर, दूरदर्शन के प्रभाव पर, उनके सहादारों की अभिवृत्ति पर। तो देखो जो आपके भिन्न भिन्न प्रकार के एटीट्यूड वाले के किस भिन्न भिन्न प्रकार के समाज के समूह के जो बच्चे होते हैं उनके अभिभावकों की जो चित्रवृत्ति होती है, मतलब उनके जो पेरेंट्स होते हैं, उनके जो बड़े बुजुर्ग होते हैं, उन्हीं के अनुसार उन बच्चों का भी एटीट्यूड एप्टीट्यूड आगे जाकर उन्हीं प्रकार का बनता है जिस प्रकार के उनके माता पिता उनको शिक्षा देंगे। ओके, तो उसी के ऊपर आधारित होता है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी विशेषता सामाजिक रूप से वंचित वर्ग के विद्यार्थी की है? पहला, बालक की देखभाल के अनुभव उन्हें स्कूल के लिए प्रभावशाली ढंग से तैयार नहीं करते। दूसरा, नियमित स्वास्थ्य संबंधी देखभाल नहीं मिलती। तीसरा, व्यापक एवं विविध अनुभवों को प्राप्त करने के मौके नहीं मिलता। या चौथा, विद्यालय में अच्छा करने के लिए अभिप्रेरित नहीं किया जाता। तो देखो आपका निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता सामाजिक रूप से वंचित वर्गों के विद्यार्थियों की है? तो इसमें जो सही होगा वो ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा कि बालक के देखभाल के अनुभव उन्हें स्कूल के लिए प्रभावी ढंग से तैयार नहीं करते। मतलब जो उनके पेरेंट्स होते हैं वो उनके पेरेंट्स आपके ऐसे होते हैं जो कि आर्थिक रूप से सामाजिक रूप से जो होते हैं वो आपके ये बोल सकते हो कि निचले दर्जे के होते हैं। जो उनके बच्चे भी होते हैं उनको भी वो मजदूरी करने के लिए लगा देते हैं ताकि दिन की दो टाइम की रोटी खा सकें। तो इसलिए उनको इस प्रकार से तैयार नहीं किया जाता कि वो स्कूल में जाकर पढ़ें। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, वंचित वर्ग से संबंधित लड़कियों की विद्यालय छोड़ने की दर डैश के कारण उच्चतर होती है। तो मैंने आपको बताया था इनकी सामाजिक व आर्थिक स्थिति इतनी कमजोर होती है ताकि लड़कों के ज्यादा लड़कियां इनसे प्रभावित होती है। तो क्या हो गया इनका? तो ऑप्शन नंबर थर्ड, उनके परिवार की निम्न सामाजिक आर्थिक स्तर के कारण जो होती हैं इनकी लड़कियां जो होती हैं वो अधिक मात्रा में स्कूल को छोड़ती हैं, ड्रॉप आउट करती हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, असंगठित घर से आने वाले बालक या फिर बच्चा सबसे अधिक कठिनाई का अनुभव करता है, तो कहाँ करता है? तो स्वतंत्र अध्ययन में करता है। मैंने आपको बताया था, क्वेश्चन पूछा जा चुका है तो ध्यान रखिएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, पहली पीढ़ी के अधिगमकर्ताओं के परिवार से आने वाले बच्चों को, तो पहली पीढ़ी के अधिगमकर्ता के जो परिवार से आने वाले जो बच्चे होते हैं उनको क्या करना चाहिए? पहला, विशेष स्कूल में भेज देना चाहिए, सामान्य स्कूल में शिक्षा मिलनी चाहिए, कक्षा दोहराने को कहना चाहिए या कक्षा गतिविधियों में एक समूह में रखना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर होगा कि सामान्य स्कूल में ही शिक्षा मिलनी चाहिए। देखो, सबों की शिक्षा सामान्य स्कूल में करनी चाहिए, वो किसी भी प्रकार का बच्चा हो, जो कि समावेशी शिक्षा का आपका ये पूरा का पूरा स्लोगन है। ओके, जब मैं समावेशी शिक्षा पढ़ाऊंगा तब आपको अच्छे से बताऊंगा, लेकिन यहाँ पर ध्यान रखिएगा किसी भी प्रकार का बच्चा हो सबको हक है सामान्य स्कूल में पढ़ने का। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक उच्च प्राथमिक विद्यालय के शिक्षक के रूप में आपके पास कक्षा में कुछ ऐसे बच्चे हैं जो प्रथम पीढ़ी के रूप में विद्यालय आ रहे हैं। आपके द्वारा निम्नलिखित में से किस किए जाने वाले की संभावना सर्वाधिक है? तो इनमें से आपको कुछ पॉइंट दे रखे हैं, उन चारों पॉइंट में से आपको कौन सा पॉइंट ऐसा है जो कि आप करोगे प्रथम पीढ़ी बच्चों के लिए। ओके, तो पहला, माता पिता को बुलाएंगे और उनसे अपने बच्चों को ट्यूशन लगाने के लिए आप नम्रतापूर्वक कहेंगे। तो बिल्कुल ही बेकार ऑप्शन है कि उनको ट्यूशन लगाने के लिए कहोगे। दूसरा, कक्षा गतिविधि के समय और गृह कार्य के लिए उन्हें बुनियादी सहयोग और अन्य सहायता उपलब्ध कराएंगे। कोई आपको ऑप्शन पढ़ने के आगे जरूरत नहीं है कि कक्षा गतिविधि के समय और गृह कार्यों के लिए उन्हें बुनियादी सहयोग और अन्य सहायता उपलब्ध कराएंगे। मतलब जब आप कक्षा में पढ़ा रहे हो तब आप बच्चों के ऊपर कुछ ज्यादा ध्यान रखोगे और साथ ही साथ में जब उनको स्वतंत्र अध्ययन यानी कि गृह कार्य दोगे, होमवर्क दोगे, तो उसके साथ साथ में उनके लिए कुछ बुनियादी शिक्षा या फिर उनकी सहायता उपलब्ध करने के लिए आप वहां पर रहोगे कुछ एक्स्ट्रा टाइम देकर स्कूल के बाद। ओके, और वही हमें करना चाहिए प्रथम पीढ़ी के शिक्षार्थियों के साथ। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब बच्चा खेल समूह में भाग लेता है तब वह क्या सीखता है? तो प्रतिस्पर्धा, संयोग, मतभेद या यह सभी। तो यहाँ पर सभी बच्चे लगा देंगे यह सभी, लेकिन ध्यान रखिएगा खेल समूह में रहने का सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है, पॉजिटिविटी है, वो संयोग सीखना, मतलब आपस में कैसे कोरिलेशन बिठाएं कि एक दूसरे की मदद करते हुए आगे बढ़ें। तो संयोग सीखता है खेल समूह के द्वारा। ओके, बाकी नेगेटिव पॉइंट है, हमें नेगेटिव नहीं चुनना होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षा के दृष्टिकोण से सामाजिकता का मतलब है, यानी कि जो सामाजिकरण है उसका मतलब क्या है? अपने खुद के सामाजिक मानदंड बनाना, मतलब अपने खुदों के नियम बना लेना, समाज में बड़ों का आदर करना, तीसरा सामाजिक परिस्थिति में अपने आप को ढालना और अनुकूल बनना। आगे पढ़ने की जरूरत नहीं है, मैंने आपको बताया था कि सामाजिक उद्देश्यों के साथ साथ अपने उद्देश्यों के साथ साथ सामाजिक उद्देश्यों को भी आप क्या करो, पूर्ण करोगे, उनको सम्मान दोगे, उसी को ही कहा जाता है सामाजिकरण। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षा का कौन सा उद्देश्य समाज के लिए अत्यंत उपयोगी है? तो सांस्कृतिक आजीविका, सामाजिकरण, आगे पढ़ने की जरूरत नहीं है, सामाजिकरण ही, जो कि मैंने आपको बोला था जॉन डूवी ने साफ कहा है कि शिक्षा के द्वारा बच्चे का सामाजिकरण ही करना सबसे महत्वपूर्ण है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सामाजिक विकास अनिवार्यता किसका मामला है? तो किसका मामला है? सामाजिक व्यवस्था की अपेक्षा से अनुरूपता, सामाजिक सुरक्षा तथा स्वीकरण की उपलब्धि, या फिर अपने परियोजना तथा सामाजिक व्यवस्था के उद्देश्यों का संकलन। आगे पढ़ने की जरूरत नहीं है। पॉइंट मैंने आपको बताया था कि अपने परियोजनाओं को पूरा करने के लिए सामाजिक व्यवस्थाओं को भी ध्यान में रखना, उनके उद्देश्यों को भी प्राप्ति कर लेना ही क्या कहलाता है? सामाजिकरण कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षा को सामाजिकरण की प्रक्रिया कहा है? तो शिक्षा को सामाजिकरण की प्रक्रिया कहा है किसने? वो कहा है जॉन डूवी ने। मैंने आपको बोला था कि बच्चों को शिक्षा के द्वारा ही सामाजिकरण प्राप्त करानी है, जो कि जॉन डूवी के द्वारा कहा गया था। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहली पीढ़ी के मानव अधिकारों को वैचारिक समर्थन दिया था, तो किसने दिया था? समाजवादी देश ने, पूंजीवादी देश ने, विकासशील देश ने या संयुक्त राष्ट्रीय संघ ने? तो ये दिया था यूएनओ ने, मतलब संयुक्त राष्ट्रीय संघ ने। ओके, तो प्रथम पीढ़ी जो शिक्षार्थी होते हैं उनको मानव अधिकार यूएनओ के द्वारा मिला हुआ है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर था। ओके, तो ये था आपका पूरा का पूरा इंपॉर्टेंट टॉपिक प्रथम पीढ़ी के शिक्षार्थी और सामाजिकरण, और दोनों से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ताकि आपकी पूरी की पूरी प्रैक्टिस हो सके कि किस प्रकार के क्वेश्चंस भी आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे के सारे प्रीवियस ईयर में किसी ना किसी तरीके से पूछे जा चुके हैं। ओके, और बाकी इससे पहले जो मैं आपको 3 टॉपिक करवा चुका हूं उसकी वीडियो मैंने आपको लिंक आपको कमेंट बॉक्स में पहला कमेंट जो होगा वहां पर दे रखी है, तो वहां से जाकर आप उन वीडियोस को जरूर देख लीजिएगा। ओके, तो अब ऐसी हमारी कंटिन्यू चलती रहेगी पेडागोजी, ताकि आने वाले एग्जाम को अच्छे से अच्छे नंबर आप ले सको पेडागोजी में। ओके, तो ये थी दोस्तों आज की हमारी पूरी की पूरी 2 टॉपिक की वीडियो।
कैसी लगी वीडियो? अगर अच्छी लगी हो तो नीचे जाकर वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। अगर वीडियो से रिलेटेड किसी भी प्रकार का कोई डाउट हो, कोई क्वेरी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आप सभी के सभी के मैसेज को रीड आउट जरूर करता हूं। और उसी के साथ साथ में अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ में जो बेल आइकन होगा उसको भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।